The angle of elevation of the top of a building and the top of the chimney on the roof of the building from a point on the ground are x and 45 degree respectively. The height of the building is h meter then the height of the chimney is. तो चीमनी का हाइट क्या निकाल सकते हैं हम लोग? हाँ सर निकाल सकते हैं. देखो सर क्या बोला गया है? कि एक बिल्डिंग है उसके उपर कोई चीमनी है. एक बिल्डिंग है उसके उपर चीमनी है. यहां दूर से कुई बिल्डिंग के टॉप के एंगल of elevation कितना सर x है and चीमनी के टॉप के elevation कितना सर चीमनी के टॉप के elevation 45 degree है तो हमें अगर ये घॉइट बिल्डिंग का हाइट h दिया हुआ है तो इसका height क्या निकाला जाए तो the height of the chimney chimney का height अगर हम लोग सब चीमनी का height C ले लेते हैं ठीक है या फिर हम लोग P ले लेते हैं तो यहां से क्या मिल जागा 1045 degree मतलब base क्या हो जाएगा आपका base equals to B, B बराबर H plus B क्या आपको समझ में आया कैसे आया 1045 degree के बहलो होता है यह वाला side upon यह वाला side तो 1045 degree का कितना हो जागा 1 हो जागा तो ABC point पकड़ लो तो ABC, AB upon BC ठीक है तो यह अगर B base का length B small b ले लेते हैं उसके बाद हम लोग छोटा वाले ट्रेंगल को पकड़ते हैं 10x यहां से कितना हो जागा दोनों तरफ से B बराबर H cortex लिख सकता है हां सर तो दोनों तरफ से compare कर लेता है तो दोनों का B equal कर देता है ठीक है तो B equal कर देंगे तो हमें क्या मिल जागा सर H plus P बराबर H cortex ठीक है तो यहां से P बराबर क्या मिल जागा सर H cortex minus H ठीक है option number 2 is the correct answer ओके सर थैंक यो बाबाई स्टे तून फो दे नेक्स्ट क्लास